जैसे मोटापा जैसे मधुमे मेरुदंड के रोग चार श्रेणिया मैं विशेश श्रोप से बनाता हूँ चार गुरूप मोटापा के लिए बारा भ्यास सो सो बार करा देता हूँ तो कितने हो गए बारा सो बार अब उसके दो तीन राट करा दिये तो मोटा आदमिया हाथ थी पतला हो जाए या तुमा लोग लुगईयों के बات कर रहे हूँ चलो खड़े हो अब छोड़ा सा दूसरा कारेकरम कर लेते हैं थोड़ी दिर statues जो मोटे मोटे हैं फिर उनसे कारेक्रम चलेगा जो है तो ये मोटा पा के लिए मधुमे के लिए मेरुदंड के लिए विशेश राप करते हैं तो मोटा पा मधुमे मेरुदंड फिर थोड़ी जूरी बिमारियों के लिए कुछ विशेश आसन होते हैं वो सामन निबाता है च सुनो, 12 अभ्यास, कितने? 12 अभ्यास और 10-20 बार से शुरू करके, 100-100 बार करवाता हूँ, कितनी बार? 100 बार का तो नाम लेती ही डर जाते आप लोग, चलो, दोनों हाथ सिरके उपार, पैरों में फासला, ये तिर्यक ताडासन, फिर त्रिकोनासन, फिर कोनासन, फिर पादा सिरके ताडासन, कल तो मैंने मूटा पा के लिए शौट पैकेज बताए थे, कितने ब्भ्यास बताए थे, एक एक अभ्यास, 100-100 बार, पाँच अभ्यास बताए थे, कितने बताए थे? पांच ऐसे ही पांच साथ मेरो दर्ड के लिए बताएं पांच साथ मुद्व में के लिए अब ये हैं कमर दर्द वाले करेंगे जब आगे जुकने वाला होगा कोई भी अभ्यास उसको थोड़ा कर लेंगे ज्यादा ने करेंगे बाकी सब जिसे जितना हो पाए अब देखो जो मोटे नहीं वो करेंगे तो क्या होगा तो उनकी भी एनरजी चैनलाइज होगी पूरे बोडी कमेटर वाले जब अच्छा होगा और जो अंडर्वेट होंगे तो क्या होगा तो मैं सांटिफिक ट्रमलाजी में इसको बोल रहा हुँ उनको होगा लाइपोजेनेसिस क्या दोट पीना है एक दो किलो तीन किलो चार किलो पांच किलो जो जिचा पिसके और फिर खुब खाना खाओ अच्छे से, खजूर खाओ, अश्रोगंदा खाओ, शतावर खाओ, केले खाओ, खजूर खाओ, डेट खाओ, वेट बढ़ाओ, यह सब कारिकरम चलता है, तो यह अंडर वेट्स के लिए अच्छा है, यह और वेट्स के लिए अच्छा है, जो हेल्दी विक्ति है वो करेंगे तो उनके एनरजी चैनलाइज होगी बोड़ी ओटो मोड़ पर आ जाएगी तो फिर जो है कोई रोग नहीं होगी लेकिन जो यह नहीं कर पा रहे हैं बहुत मुरवाले हैं प्रालाइसिस वाले हैं बैठे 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 बस तरी का कपाल बात या नो लूम बिलूम कर लो कोई चुपचाप नहीं बैठेगा जो प्रमादी लोग है ना उनसे मुझे बड़ा बैर है तीन चीजों से मुझे बड़ा बैर है एक प्रमाद क्या है बोलो जो उसे बोलो ये बैरी है एनेमी हमारा है और ये मैंने ही कह रहा है सास्तर भी कह रहा है गीता भी कह रही है सब्वेद सास्तर कह रहा है क्या है बोलो मौत है ये बैरी नहीं मौत है लम्मे लम्मे सास भाई रुक मत हाँ कारे करम जब तक मैं ना नहीं बोलो तो चब तक चालू रखो एक बैर है प्रमाद से दूसरा बैर है साइड में पूरा जाओ आत्म गलानी से किसमे बोलो आत्म गलानी में नहीं जीना किसमे जीना आत्म गोरों में किसमे जीना आत्म गलानी में नहीं जीना और प्रमाद में नहीं जीना किसमे जीना प्रमाद का उलटा कैख पूर्शार्थ तो प्रमाद में ने कि सम्द जी ना पुर्शार्ठ में आत्मगलानी में ने कि समण जी ना आत्मा और तीसरा अनुत पादक तक कुछ ने करना ठाली बठेन, उनके आजकल एक बहुत सोशल मीडिया पर वे एक सम्द प्रयोग होता, ठल वे, काम चोरा, राम खोर, कुछ करते नहीं, बात छोगते रहते, ये, ये पहला भ्यास, नीचे तक बनी बात कुछ, ऐसे, ये, चलो, जिलाक्स, योहात तिर्यत ताड़ास, अब उपर से नीचे तक, पूरा सरीर सूत मा जाएगा, दिवार भी खीशते हैं ना, तो सूत में खीशते हैं, तो तुम सूत में हो नहीं, बोड़ी, माइंड, थौर्स, इमोसंस, एनरजी, पूरी चैनलाइज, ये देखो, तिर्यत ताड़ास है, लंबे लंबे शासों के साथ उपर वाले हाथ के थिली नीचे के और देखो ये तरीका ही है, नीचे वाला हाथ पहले टकनी के पास, फिर यहां ऐसे, देखो, देखो, और जो इतना ना कर पाएं, कमर में दर्द है, सरी में कश्ट हैं, तो थोड़ा-थोड़ा तो जुकें, इतना तो जुकें, और जो प पान के उपर से ऐसे आए तरीके से करें एक एक अभ्यास को मैं 10, 20, 30, 25, 50 फिर 100 बार तक करवाता हूं और बीच में रुकना नहीं है लंबे-लंबे श्वास लेने देखो इसका भी बड़ा महत्व है मैं एक सेसन में एक से 2 किलो वजन घटाता हूं तो कंटीनू कराता हूं ब पर लोटी नहीं सी कहेगी कच्छी पकी रहे एक बार थोड़े इसका एक बिलकुल सिंपल एक्जामपल पांड़ी 100 डिगरी पर जब उबल जाता है तो क्या बनने लगता है भाप बनने लगता है वाह स्टीम बनने लगता है तो एक बार तुम्हारा बूबाल देना है ऐसे है ऐसे है फिर यह ऐसे करना है पच्छीस पच्छीस बार करके सो बार फिर क्रोस करके अब जिनको कमर में दर्द हो आद बोटनों तक लाएंगे और कमर में दर्द है तो नहीं है तो आद टेखने था कमर दर्द वाले यहां ता बाकी यहां ता क्रोस करके फिर ऐसे लंबे लंबे शासों के साथ ऐसे और जो जवान है फास्ट करो जो बड़े बुजुर्गे धीरे धीरे करो लंबे लंबे शास एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस लंबे लंबे शास अपने अपने सामर थे किनो सर आप में से कुछ ज़्याद उमर वाले भी आराम आराम से कर लेना जिनको डाइपटीज है वो भी करना उनकी डाइपटीज आज ही कंट्रोल आएगी आज ही सूगर की गोलिया बंद करने हैं आपकी लंबे श्वास आज ही सूगर की गोलिया बं सबके लिए बारा आसन मैंने अलग से पैकेज दिया हुआ है लमे लमे श्ौस हैसे 25 25 बार करके कुछ तो लगातार 50 बार कुछ तो लगातार 100 बार ही ऐसे कर लेते हैं फासov से लमे-लमे शासां के साथ सो बार सो बार ऐसे सो साल तक आपको जवान रखना पैर पास में तो तीन अभ्यास हो गए तिर्यक्टाडासन त्रिकोणासन अब ये पाध हस्तासन अब इसमें जिन को कमर में दर्द वहाथ यहां तक लाएंगे इतने जुकेंगे और जिन को कमर में दर्द ने वहाथ नीचे पैर के ऐसे पंजों के पास अब फैट कहां कहां बढ़ता है हाथों में बढ़ता है पेट में बढ़ता है पीछ में बढ़ता है पैरों में बढ़ता है आगे पीछे पूरा बीच में विश्राम नहीं है आगे पीछे पूरा पूर सरीर सद जाएगा लंबे लंबे शाव आगे पीछे पूरा कमर में दर्द है तो बस थोड़ा ध्यान डखना इतना ही करना ज्यादा जोस में आकि यहां तक मतला ना आराम आराम शेज लंबे लंबे श्मास तो किछे पूरे गई आगे पूरे आए तो यह है कम्प्लीट वेट लोस का पैकेज पैकेज अगे पिछे पूरा कि इसकी की स्वास अंड़ आगे जैस शास बार अगर अगर आगर आगर प्रेक्सिबिलीटी पिम्प्रूव होगी बोडी की मुमेंट्स भी पाधित होगे चलो बैठ जाओ अब बैटके ख़ड़ों की चार होगे बैटके तीन, साथ, दो उल्टे लेटके कितने होगे नुँ और सीधे लेटके तीन, कितने होगे बारह चलो, अब बैट जाओ ऐसे ऐसे करना ऐसे, एक भजन सुनाते है अब भजन गा रखें कभीर साब ने इतने उंचे-उंचे मुझे समझे भजन ही है इनमें तत्तो तो नजर आता ने क्यों भजन गाने से कैसे होगा योग करोगे तब वो होगा जो कभीर साब ने गा रखा है एक भजन कई बार हमने सुनाया है हरे बिन जग अंधी आ रहा सब भीतर है सोना चांदी हीरे मोती सब तीर्थ धाम सब दवा सब समाधान अपने भीतर है और आम बहार भटक रहें लंबे लंबे श्वास और आपको भजन सुना रहे हैं सो बार करना है आराम आराम से और जिनसे नहीं ओपारा है बैठ करके थोड़ा कर लो फिर भस्तरी का कपाल भाति कर लेना और जिनको पूरा सरीर समारना है न वो सो बार करना मेरे साथ जिनसे पूरा नहीं होता कम से घुटने तक तो आथ लेके आओ ऐसे कुछ तो इतना सोटकट मारें जी दारा हाथ हूँ धरी रशी रख रहें यह नहीं क्रोस कर लंबे लंबे श्वास आथ हूपर देखो ऐसे सामने के और अथे लिए यह तरीका इसका यह स्थित कोन आसन फिर चक्यासन होगा फिर तो जोरदार काम होगा जब चली तो पस्ष्मतान आसन होगा तब पता लगेगा लंबे लंबे श्वास यहार्ड यह तो कमर ये भीच में बेली भरी पड़ी है न किसी डियो कोई कई बोरी मालथोकर रखा है दून पर बबे लंबे श्वास कोई जानेगा जानन हारा साधो हरी बिन जग अंधियारा कोई जानेगा जानन हारा साधो हरी बिन जग अंधियारा ओ साधो गुरु बिन जग अंधियारा कोई जानेगा जानन हारा साधो हरी बिन जग अंधियारा साधो गुरु बिन जग अंधियारा बिलैक्स बुरे सौमजी तो आथी ठक गई हाथी जूटे हो गई चलो नेक्स अब चक्कियासन करना ये देखो ये तो है थोड़ा आलसियों के लिए इतना तो और ये को कमर में दर्द है और है इसे कम से कम दलिया तो बनी जाएगा और आटा बनाना है पूरा मैदा करनी है तो फिर पूरे नीची हूँ चलो तब भीतर से सोना चांदी मिलेगा जो कभीर साम ने गाया या घट भीतर सोना चांदी या ही में लगा बजारा या घट भीतर सोना चांदी या ही में लगा बजारा या घट भीतर हीरे मोती या ही में पर्खन हारा साधो हरी बिन जग अंधियारा ओ साधो गुरू बिन जग अंधियारा आप नहीं भी मेरे जितना ही किया ना बाबु मेरो को तो घटाना नहीं मैं कर रहा हूं और यह करते ही है बोलो बाबा जीत पिछे जाते ही तो पल्टिक अप्समार किये गाड़ी लगा जोर बब्बू ऐसे करना फिर आगला दोर और भी खतरनाक है पश्यमत्तानासन ऐसी करना और इतना तो सभी कर लेंगे और जो जवान मजबूत है उनको इतने से संतोस नहीं करना उनको ऐसे करना है चलो या घट भीतर सात समंदर या ही मिन देवनारा या घट भीतर सात समंदर या ही मिन देवनारा या घट भीतर सात समंदर या ही मिन देवनारा या घट भीतर सूरज चंदा या ही मिन देवनारा साधो हरी मिन जग अंधियारा साधो हरी मिन जग अंधियारा किया ना अपने चलो अब उल्टे लेटो अब सतक लगेगा बोले बाबाजी सूरत चंदा दिखा तो ने अब दिखेगा सूरत चांद कर ले देखो सब कुस्त तुमारे पिंड में है ये संटिफेगली भी सत्य है और अध्यात्मिक दृष्टी से विवैज्यानिक दृष्ट सब्सक्राइब करने के लिए सब को उर्जा देने के लिए सब के लिए लंबे लंबे श्वास उपर नीचे पूरा जो पीछे कुर्चियों पर बैठे विए है भस्त्री का कबाल भाति अनुलों मिलों करो है बतलाओ मत सब करो बस्त्री का कबाल भाती करो जो कुर्सी पर बैठे वे हैं वो भी लंबे लंबे श्वास जोनों हाथ है से कौनिय उठे वे बार सु भागों से सटी वे या घट भी तर बिजुरी चम के याही में है उजियारा या घट भी तर बिजुरी चम के याही में है उजियाराम या घट भी तर अनहद गर्जे या घट भी तर अनहद गर्जे बरसे अम्रित धारा साधो हरी बिन जग अंधियारा किया? किया पचास पर? कि वह चलो यह तो बड़ी मजबूत है बहनों ने ते किया तुमने किया भाई साब ठीक यहां तो माता जी भी बहुत अच्छे और पिता जी भी अच्छे थोड़ा आराम कर लो बीच में ऐसे आराम में भी ऐसे करना है फिर दूसरी तरह से करेंगे पहले तो हाथ अभी ऐसे आएगा पचास बार उसमें भी होगा एक दिन में ऐसे मैं एक से दो किलो के चाहिए उत वह करतें लाइपोलेस अंग्रेजी वाले क्या करतें फैटब से मशीन करते हो तो डाइपोसेक्शन करने वह हाड के लिए परियन के लिए नर्रवस सिस्टम के लिए बहुत கरतरनांक है लाइफ जी डेंजर्स है भूट खतरनाक फिर दूसरा करते हैं बैरियेटिक सर्जरी को व बैरिये क्या करते को छोटा कर दे शील दे अरे अपना मुह इंद ले ना कि बैरियोटिक सर्जरी में इस किया खरते हैं पेठ चिलते देते आदमें खापाता है तो वह अपने मुह पर कंट्रोल ताड़ा ला ले ना तुर वह बकरी की तरह चरह है ऑज़ा तो यहां योगणा में तो ताड़ा लग जाता है तो यहां पर भी जो खाने की जिनके आदत खराब हो रखी है ना फिर वो कहते हैं जो जो सेवा देने वाले एरे बाई एक रोटी और दे देना मतलब आहला तो यह आदमी के हो जाती है फिर क्या है आदमी पर ना फिर कंट्रोल लाने के लिए आदत बनानी पड़ती है आदमी की तो बात चड़ो इस जो बकरी और गधा जो है न बहुत घास खाता है जहां देखें वहीं मुह मार लेता है उनको भी डंडा मार मार के सीधा कर देते हैं और जब तक उसका मालिक है न तब तक वह घास के मुह नहीं मार दी बकरी भी तो आपको यहां कंट्रोल करना सिखाते हैं चलो मोटा पा क्या बेचेगा इससे पेच विखवी एकदम फसक्रास पैर पिछे पास में दुना हाथ हथेली पथेली ऐसे पचास बार करना है और स्ट्रॉंग बनोगे सो साल तक स्वस्थ सुन्दर श्डूल आकरशत और आप पचास की उमर में 25 की दिखों मे लगवानी है साम को ठीक है हाँ दोडने का कंपेटिशन होगा और जो प्रथम विजेता होगा उसको 10 परसेंट छूट दी जाएगे लमे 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 श्वास लमे लमे श्वास या घट भी तरकाशी मत्वरा लमे लमे श्वास या घट भी तरकाशी मत्वरा या ही में हैं हरी द्वारा गड़ द्वारा गड़ गंगा यहीं पर है लमे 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 श्वास आराम आराम से आर दोड जवान मजबूत हैं वे ये फास्ट बाला या घट भी तरकाशी मत्वरा या ही में गड़ गिर नाराम या घट भी तरकाशी मत्वरा या ही में गड़ गिर नाराम या घट भी तर देवी देवता या घट भी तर देवी देवता यही में ठा कुर द्वारा साधो हरी बिन जग अंधियारा कोई जानेगा जानन हारा साधो हरी बिन जग अंधियारा किया ना आपने भी पचास बार क्या बोलती बंद होगे बलो बाबजी पचीस में ही यहां तो ढह गए बहुत सारे कुछ ने किया ऐसे लगे रहो बलो सामी जी आप तो ना जद्धा इखिचाई करते हूं कोई नी धिरी धिरे घो जायेगा अब पीछे से उठाएं सलभासन पीछे से दोनों करों से एक एक से किसी किसी का पेट बेली बढ़ जाती है और किसी किसी का ना भी के नीचे पेट ऐसे लटकता है लेडिस तो साड़ी पेनना सुरू कर देती है और जैंट्स जो है वो एक खीचने वाली न अबर कंधे पर पेनना वो बेल्ट सिद्धी हो हो डेड़ डेड़ फीट लटक जाता देखो ये येस करो सीधा सीधा पैर भुटना मुड़े नहीं दोनों कारों से या एक एक से दोनों से एक से करो यह से रुकना नहीं या घट भी तर तीनों लोक है या ही मिसर जनहारा या घट भी तर तीनों लोक है या ही मिसर जनहारा कहत कबीर सुनो भाय साधो कहत कबीर या ही में गुरू हमारा साधो हरी बिन जग अंधियारा कोई जाने का जननहारा साधो हरी बिन जग अंधियारा कोई जाने का जननहारा साधो हरी बिन जग अंधियारा साधो हरी बिन जग अंधियारा पूरा उठाए ना बाबा की दलला तमारी पिछे से पूरी यो फेश आप तो मार के छोड़ोंगे मार के नहीं तार के छोड़ोंगा कुछ बच्चे तो बड़ी मजबूत है लगे वे जोर सोर से उन्होंने तो 50-50 बार कर दिया काम आराम-ाराम से कर कमरदद बाला धीरी धीरी कर करने से हड़ियों का मेटेवलिजम अच्छा हो जाएगा कि बाबाजी कहरें रहो गया एक बात और प्रियूक प्रेव क्या दाता से स्टेख्यरल बैलांस क्या होता है बूलAllah लसी नहीं है तो बैलेंस हुआ है कि ऑफ जरूरी है एक structural balance और दूसरा emotional balance आदमी भावनाओं में बह करके पताने क्या क्या कर देता है और फिर कहता है यह मैंने क्या कर दिया था पागलपन में सुनो यह तो हुए अभी कितने चार खड़े हो के तीन बैठके और दो उल्टे लिटकी कितने भी तो तीन बागी है सिदे ले टो अभी बहत हो गया अराम अब कर लो कुछ's का आराम राम है बोलो अराम हराम है कार्यांतर ही विश्रां है एक काम करते थक गए तो जो दोनों से नहीं कर सकते वो एक एक से कर लेना मैं दोनों से करूँगा 100 प近 लगातार और तो थोड़े कम्जोर ची जीवों जन्तु है उन्हें जीव जन्तुं का कल्याण एक मंत्राल है जीव जन्तु कल्याण बोड लम्बे लम्बे श्वास उन्हें सब का भी कल्याण होगा सो बार करना ऐसे सो बार ऐसे उपर नीचे लंबे लंबे श्वास करेंगे सो बार चलो तुम्हें शिवतांडव सुना दे चलो लंबे लंबे श्वास सुनाओ भई हरी सिवतांडव सुनाओ लंबे लंबे श्वास सो बार से पहले कोई नियु रिखेगा तुम्हें तुम्हारी कसम, कसम भी मावाप की खाते हैं, वेद की खाओंगे, गीता की खाएंगे, भगवान की खाएंगे, लबे लबे श्वास, आराम आराम सी करना, ऐसे उपर नीचे, और जो यह न कर से के हैं, वो भसरिका का पाल भ प्रशुत्नम सियावर राम चंद्र की योगे सर्शिकिष्न चंद्र की पवन सुतह नुमान की हर हर महादे ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई जबतिजाः और शिव की तरह तानड़ तुम्हारे भीतर हो गए योगे से लमे लमे शास एक एक से दोनों से जटाट विग्ग लज्ज्वल प्रवाह पावितस्थले गले वलं लंबिता उजंग तुंग मालिकाम जटाट विग्ग लज्ज्वल प्रवाह पावितस्थले गले वलं लंबिता उजंग तुंग मालिकाम दमड़ दमड़ मड़ मन्नि नादवड मर्यवं चकार चंड तांडव तनो तुनह शिवा शिवा शिवं जटा कटाह संभ्रमं ब्रमन्नि निल्प निर्जरी विलोल लेचि वल्लरी विराजमान मिल्दनी धगध धगध धगज्व लललाट पट पाव केकी सोर चंद्र शेकर रते प्रतिक्षणम्मम्मम् धराधरेंद्र नंदनी विलास बंधु बंधुर पुरत्र गंधु संतते प्रमोध मान मान से आकटाक्च धोर नी निरुद्ध धुर्ध रापदी कवच्चि दिगंबरे मनु विनोद मेतु वस्तुनी जटाभु जंग पिंगला पुरत्पणामनि प्रभाकदं कुम्मकु मद्रब प्रलिप्त देग्मधु मुखे मदाउंद्र सिंदुरस पुरत्त गुत्तरीयमि दुरे मनोविनोद मेतु थुत विपोर्त भुत्त भरतरी ओम्ण महस्यवाय ओम्नमहस्यवाय ओम्नमहस्यवाय MOR अर्धलासन के बाद अपाध वृत्तासन पच्चीस पच्चीस बार ऐसे पैर को गोलाई मुझमाना दस दस बार तो सब करना फिर वीज-वीज में रुख जाना अपने अपने सामर्थे करना करना है लेकिन रुखना नहीं है वीज-वीज में मिन्स थोड़े रुखे दूचार पांस लंबे स्वास ले फिर सुरू कर डढाना है गिर्ना नहीं पडना नहीं रुखना नहीं थम नहीं चरई वे खिद्धि आ कि चरण्वई मद्धुविंदत इंत्रह चरत असल्ता भगवान्वी विखारीयों को ने देता धिकार्यों कधि क्रिपा पात्र यजिस ध्लेलगर होतीम्में पात्रता फिर सांने श् प्रतून धूल धोर नेविदूसरांधि पीठ भूर बुजंग राज माल आनिवध्ध जाट चूट कास्रिये चराय जाय तां चकोर बंधु शेखर ये पर से ठक गए तो दूसरे से कर लो पूरी गोला इने बमाव लेकर उपर नीचे धाई बाई पूरा बड़ा शुन्दाने ललाट जत्वरज्वला धनन जया फुरिक्रवा नि पेध पंच सायकम नि मिन्न लिम्पनायकम सुधामयोखलेखया विराजमान शेकरम महा कपाली संब देश रोजयाल मस्तु नहा आई पिको क्वाईस लो मेरे मिश्वास कराल भाल पत्ति का धगत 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 धगत्वला धनन जया धरिक्रिता प्रचंद पंच सायके धरा धरेंद्र नंदनी कुटागर चित्र पत्र का प्रकल्प नेक शिल्पनी त्र लोच नेर तिर्ममा द्वी चक्रिकास होना आरा मात्नी से एक एक से या दोनों पैरों से पूरा उठा ना पूरा मोर ना पूरा जिनको कमर में दर्दो एक एक पैर से करों दोनों पर उसी तरो या एक से करों सैक लाह के साथ रिदम कुछ साथ भगवान का नोस मन करके सब उठ करके भगवान राम का भगवान कृष्ण का श्रीव का हनुवान का गोतम कड़ा दिजने पाने ने पतंजली का अपने रिश्मुनियों का ध्यान धरा करों और कुछ जादा ध्यान मेंने आये तो मुझे याद कर लिया करों दिदो कई बाबजी अमारे लिए लगा रहे तैरे कुछ कर ले बाई लबे लबे श्वा नवे नमे खमंडले निरुद्ध दुर्धरा पुरत कुहून सीथि नित्मम प्रतंग बंधु कंधरा निनिम्प निर्जरी धरस्तु नोध पित्ति सिंधुरा कलानि दान बंधुर्धु प्रियंजग धुरंधरा प्रभुल्ल नील पंक जम्प्रपंच कालिम प्रवां बलंबिकंच कंधलि रुटी प्रवाध कंधरं समराचिदं पुराचिदं भवाचिदं मखाचिदं गजाचिदांध काचिदं तमात काचिदं भजे अगर्व सर्व मंगलां कलाकदं बमंजरें रस्प्रवाह माधुरिं ब्रिजिंबनाम अधुब्रतं समरांतकं पुरांतकं भवांतकं मखांतकं कजांत कांत कांत कंभजे जयात्वता प्रमद प्रमा प्रमद भूजंग मस्पूरत द्रिनिर्गम करमस्पूरत कराल भाल हव्यवाद वाएंकर उटने के बैठ जाओ देखो ऐसे इतना यह व्यायाम करके फिर प्रणायम कैसे करना अपने अपने आम अर्थे के नसार फिर ऐसे कंटीनिटी में करना है अब यह जिनको बीपी है हाई बीपी हाट के प्रॉब्लम हाइस्तमा भड़निया कमजोरी है तो आराम आराम से ले तो यह फांस्ट वाला यह यह जवानों के लिए है और जिनको ब्लड पैसर है हाट के प्रॉब्लम है उनके लिए धेरे-धेरे जयात्वदा प्रमिप्रमा प्रमा भुजंग मस्पूरत निर्गमा क्रमा स्पूरत कराल भाल हव्यबाद जिनको डाइब डीज है कैंसर है सले मैस आटमेट डीजिज कोई इंकेरेबल डीज इंकेरेबल डीजिज है तो आरामा राम से भहतर मेंद्ध हमेट्ध्य मीधाञ मिर्दांग तौंग मंगला थentinे अछलीutan ओढही तरहत न वहा ख शीवगयुआ हम्झेखा טוב माद़ा क्यों भिकाड तरह च्युँ भीकाड तरहता pista discipl लब्दयो बुजंग मुफिकंस जोगरेश रत्न लोश्थयो श्रिष्टि पक्ष पक्षियो हूँ त्रिष्णारविंद्ध चक्छु सोप्रदा मही महिंद्रयो समंप्रवत्मना कदा सदाशिवं भजाम्य हम कदानि लिम्ब निर्जरीनि कुण्ज कोट रेवसंग विमुक्त दुर्मते सदाशिरस्थ मन्ज लिम्बय हम विमुक्त लोल लोच नोल लाल भाल लगनक सिवेति मुंत्र मुच्चरं कदा सुके भवाम्य हम हिमम हिनित्त मेव मुक्त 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 अस्तवं पठंच्मन भुम्नरोवि सुध मेति संततं हरे गुरोशो बक्ते मासो यातिनाय थागतिं विमोहनम हिदे विनाम्तु संकरस्य चिंतनम हिमोहनम हिदे विनाम्तु संकरस्य चिंतनम हिमोहनम हिदे विनाम्तु संकरस्य चिंतनम ओम्नम हिवान, ओम्नम हिवान, ओम्नम हिवान ओम्नम हिवान, ओम्नम हिवान, ओम्नम हिवान मघ सिवान, ओम्नम हिवान, ओम्नम हिवान ओले हर हरो महादी, तत्व मसी प्रज्यानं ब्रह्मय आत्मा ब्रह्मा शिवोहं शिवोहंण आम ब्रह्म हास्य तोही स्वयं शिवरोप नैं यह आत्मा ही शिव रूप है, शरीर पार्वती रूप है, शिव पार्वती का संगम तुमारे भीतर है, यही अयोध्या है, अश्टा, चक्रा, नवद्वारा, देवा, नाम, पूरा युध्या, तस्याम, रन्या, कोशा, स्वर, गुजू, तिशावरित, यही शरीर अयोध्य इसी में रहने वाला हर आत्मा ही राम है, शिता, यही काशी है, यही मठुरा, यही हरी का दवार है, हम हरी दवार वे रह के बात कह रहे हैं, नहीं तो, पानी मे मेन पियासी रे मोई सुनी सुनी आवत हासी आत्म ज्यान बिनानर भटके कोई मथुरा कोई कासी जै सिम्रगा नाभी का सुरी बन बन फिरता उदासी रे मोई सुनी सुनी आवत हासी जाको ध्यान धरी विदी हरी हर मुनी जन सैसा अठासी इस अब धर्म के दंदे बना रखे यहां बगवान है यहां देवी देवतारे सारे तेरे घट में ही सब कुछ अपनी भीतर के देवी देवताओं को दारू पिला रहा है और बाल फूल चरणा रहा है बाओले गने जी पर लड़ू चलावाय और भितर मुर्गा खावाय और बोलते हैं विगन हरता विगन हरो पहले कहने दारूपीना बंद करो आइसा कोई देवी देव अप्रा अंडे धरते हो मुरगा धरते हो अ यह थो हनुमान 40 अपढ़ेंगे और गोटका खाहेंगे औरा फिर गोटका खाते खाते ना rows अबने का अनमान जी आएंगे तरह गदा मरेंगे ठोबड़ा दोड़ देंगे तरह अच्छा जो नेक मुसलमान है पाक मुसलमान है वो दारू पीता है पूरी दुनिया के मुसलिम किसी भी कंट्री में दारू की एक फैक्टरी नहीं अभी थोड़े थोड़े जो है वो भी ल आमाने में मा भारत में गुरू ग्रंट सामेदा रूपिना लिखा है मुर्गा खाना लिखा है क्यों खाती फित्यों ये चलो अब अनुमान चालिसा सुनाएंगे तुमका ठीक चलो पैर सीधे पैर सीधे करके मोड लो अब डाइबटीज वाले और पेट वाले अभ्यास इसक सारी चीज़ तो गडबड होती है आदमी की पेट पीट दिल और बोलते भी क्या मेरे साथ बात मत कर मेरा दिमाग खराब है अगुठा अंदर अगुलिया उपर बले बाब बदी आप जानों सारी ओ जानों इसलिए हो ना तो आरे सारे संकट रता हूं मैं अंगुठा अंदर अंगुलियों पर मुठ्या मंद शास बाहर छोड़के आगे जुकना ये दस अभ्यास है कितने दस पेट और देरे वाड़ा पहले किया था फास्ट अब होगा दीरी दीरी एक मिनट एक बार में ठीक एक बार से पहले को उपर आ गया तो तुमारी खैर नहीं जिनको कमर में दर्ध हो बैठे बैठे दबाएंगे इसलिए सारे योग शिक्षक आज मैंने ग्राउंड पे लगा दिया है ठीक है चलो वरहनमान जी महराज की जय स्री गुरु चरन सरोज रच निजमन मुकुर सुधारी वर्नो रघु वर्वर बिमल जसो जो दायक फलिचा बुद्ध हीन तनु जानिके सुमिरों पवन कुमार बल बुद्ध ही विद्यादे हुम ही हर हक्लेश विकार जै हनुमान ज्यान गुन सागर जै कपीजत हु लोगु जाग रामदूत यतुलित बलधामा अंजनि पुत्र पवन सुतनाम महावीर विक्रम बजरंगे कुमत निवार सुमत के संग कंचन वर्न विराज सुवे सावकानन कुंडल कुंजित के हाथ वज अरुधजा विराजे कांदे मुझ जने उसान संकर्शुवन के सरी नंदन तेज पताप महाजगवन विद्यावान गुनियत चातुर राम काजिकरिवेगो आतुर प्रभुचरित सुनिवेगो रसिया राम लखन से तामन बसे दूसरा अभ्यास है कपालभाति के साथ कर लेना इसे नीचे छुके आयां तो दॉट्व लाब होगा था असे डाइवटीस के दवाही कम और आराम आराम से करो पेंटरियाज पूरा एक्टिवेट हो जाएक। तीन तरह से डाप्रिज को हम ठीक करते हैं, पेंट्रियाज को ठीक करते हैं, एक एक बोड़ी के सैल को रिपेर करके उस मकापार भात्यानोलों मेलों काम करता है, स्ट्रेस को कम कर, पूरी बोड़ी को ओटो मोड़ पर लागा। सुख्यम रूप धर सिही दिखावाव, विकट रूप धर लंक चराव, भीम रूप धर असुर संहार, राम चंद्र के काज समहार, लाए सा जीवन लखन जियाए, स्री रगुबीर रसुर लाए, रगुपत कीनी बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरत समभाई, सहस बदन त मरोयस गाव, अस कहीं स्रीपत कंठे लगाव, सनकादिक परमादी मुनी साना, रद सारद सहिन यही साम, यव कोवेर दिक पाल जहां ते, कभी कोवेद कही सके कहां ते, वापास, एक-एक मेट कर रहे हो न, रुकना है वाँ, तभी तो पेन और फिर कपाल भाती करते न, धो नेक्स, सिसकासान, एक मिनिट करना है पूरा तुम्रो मंत्र बिभीशन माना, लंके स्वर्भै सब जग जान, यूग सहस्त्र जोजन परभान, नेल्यो ताहि मधुल फरजान प्रभु मूत्र का मेरी मुकमाही, जल धिलांगी गए अचरजनाही, दुर्गम काज जगत के जेते, सुगमे अनुकरह तुम लेते राम दुआरे तुम रखवारे, होतने आग्यां बिरुपैसारे, सब सुख लेहें तुम्हारी शेरे नाम, तुम रक्षक का हूपो डेरे नाम, आपन पेज सवार जो कर सकता है वो, योग मुद्राशन भी कर ले है, ऐसे पदमासन में बैठ सकते, वो सुख असन में बैठ से आपन तेज सवारो आपन, तेनों लोक हांक तेका पन, भोत पिशाच लिकट नहीं, आवे महावेर जब नाम सुनावे जो पदमासन में नहीं बैठ सकते, शुख असन में बैठ के ऐसे जुख जाता है तो डबल प्रेशर आजाता है कपालभाती का डबल लाब हो जाता है और फिर अगला वक्रासन वैसे तो अर्धमत सेंद्रासन कराते हैं लेकिन यह हो नहीं बाता सबसे नहीं से, पैर ऐसे क्रोस करके ऐसे रखना, फिर ऐसे हाथ ले जाना है इसलिए यह नहीं हो पाता है तो क्या करते हैं? वक्रासन करते हैं फिर ऐसे पर मोड़ लो ऐसे भूम जाओ यह सब कर सकते हैं बाकी फिर शाम का अर्धमत सेंद्रासन भी सिखा देंगें कुछ ने चेश्टा की है, प्रियत ने की है, कोशिश की है ऐसे पूरे घुम जाओ पूरे घुम पेट पीट पेइन के आज एक दम एक्टिवेट होगा और कपारभाती चालू रखो सब पर रामत पस्वे राजा दिन के का जिसकल तुम साजा और मनोरत जो कोई लावे जोईयमित जीवन पलपाव चारो युग प्रताप तुम्हारा है परसिद्ध जगत उजियारा चारो युग प्रताप तुम्हारा है परसिद्ध जगत उजियारा साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलार अश्ट से दिना निदीप दाता अस्वर दीन जान के मातार दूसरी ओर से कबाल भाती करो थोड़ा थोड़ा जैसे बैने अच्छा कर रही है मेरे सामने बैठी वे दो बेटिया तुम्रे भजन राम को भावे जन्म जन्म के दुख बिसरावे अंतिकाल रगूपति पुरचाई जहां जान में हरी भक्त कहाई और देवता चितन धर ही हनुमत से ही सर्व सुप कर संकत हरे मिटे सब पीडारों सुमरे हनुमत वलवीर जै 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 हनुमान गुसाए कृपा करंगू देव किनाज जो सत बार पाट कर तो ये छोटाई बंगू महासुतू जो यह बड़ हनुमान चली सा हो इसे दिसाई गोरे सा तुलसी दास सदाहरी चेरां की जैनाथ फिरदे महडेरां को मुखा असल पाय निचे दायां उपर और आशी बैठके तो कबाल भाके का तुलसी दास सदाहरी चेरां की जैनाथ फिरदे महडेरां सदाहरी चेरां की जैनाथ फिरदे महडेरां पवन तने संकट हरनू मंगल मूरतिरू राम लखन सीता सैथ इर्दै बसो शुरभू सियापति राम चंद्रकी पवन सुत हनूमान की सियापति राम चंद्रकी पवन सुत हनूमान की हुआ एक तरफ से अब दूसरी तरफ से करो ऐसी करना है अब लोग हनुमान चालिसा हनुमान चालिसा ही पढ़ते हैं हनुमान जी जैसे बनने के लिए योग करना पढ़ेगा हनुमान जी योगी थे क्या थे बोलो हम ये स्तूतियां क्यों करते हैं स्तूति करते हैं राम जी की, हनुमान जी की कृष्ण जी की, सिव जी की वैसा होने के लिए मैं एक शब्द बोलता हूं हमारा जिवन कैसा हो अपनी पूर्वजों वैसा बनने के लिए है हम खाले हनुमान जी की जय बोलते रहते हैं और हनुमान जी का ग्यान उनकी भक्ती उनकी ताकत टोपा नहीं भीते है हनुमान जी की जय बोल रहे हैं गुठका खारे दारू पेरे बीड़ी पीरे टागे सिगरेट जैसी और जड़ा सी फूक लगए तो उड़ जावे यह कोशिस करो बले सामजी हाथ छोटे पड़े हाथ छोटे नहीं पड़े तुमारे कंदे खोटे पड़े पीछे से जंग लगया शरीर में तुमारा सारा जंग जाड़ना है यह जंग जाड़ प्रोग्राम है शरीर पर तन पर मन पर जंग लगा पड़ा तुमारा मनोरंजन करते वे कर देता हूं का यह कारिक्रम चल रहा है अब लेट के करने अब लेट के पवन्मुक्तासन उत्तान पादासन नोकासन सेतु बंदासन और लास्ट वारा थोड़ा कठिन है पादा गुष्टन नासासवारसन ट्राई तो सब करेंगे चलो सीधे लेटेंगे अब तो लेट ना है बाबु जा बुलिए पतानी बाबब क्या कराएगा आज तो पूरे थका दिये चलो पर मोड़ लो अब यह तो आराम वाला काम है इसमें भी कपाल भाती चालू रहेगा कपाल भाथी चालू रहेगा पाउन्मुक्तासन में व्युत्तान पादासन लोकासन सेतु बंदासन और पाद करो कपाल भाती करते करते ही बहतों की अभावी छूट रहेंगी छूट रहेंगे कुछ की उपर से किसी की नीचे से यह बाई वन गेट वन प्रोग्राम है एक के साथ एक फ्री है यह यह वा कपाल भाती के साथ पवन मुक्तासन अबुत्तान पादासन उचा उठा के रखना आधे मिनट में बहुत से धराशाई हो जाते हैं लेकिर आधा आधा मिनट करके दो बार करो चाहिए 15-15-20-20 सेकंड करके तीन बार करो तीन चार बार करो चाहिए लेकिन एक मिनट से पहले पिंडा नी छुटेगा इससे पिंड क्याश पूर एक्टिवेट होता है पहले दिन से शुगर की दवाबंद खेरा करेला टमाटर का जूद सदा बहार और गिलोई के रसके साथ पिला देते हैं ने तो खिलो गिलोई घनवटी खाली पेट दो दो गोली खिला देते हैं गिलोई घनवटी मद होना अशनी और फिर डाइबटीज की कंप्लिकेशन्स भी तो बहुत हैं उसके रिए चंदर प्रभावटी अश्वशिला खाने के बाद खिला देते हैं हट्डियां कमजोर हो गये ते स्प्रीलिवना ये कुछ होशती हैं जैसे आउला अले वेरस बोट करके पी लिया गिलोई स्प्रीलिवना चंदर प्रभावटी चालीस साल के बाद तो एक लेना चाहिए ये सब को आफ्टर थर्टी आजकल तो मेरा कपाल भाती चल रहा है और उत्तान पादासन भी तुमारा भी चल रहा है ना नीचे बोले सामी जी तो थोड़ी देर में पैर कांपने लगते हैं पेट में पूरे पैरों में पूरे शरीर में हल्चल होने लगती है आंदी और तुफान आने लगता है सारा पाणी हिल गया पेट का देखो यह पेंक्रियास के अक्टुक्वेट करने के लिए पांच मिनट करना है कितने देर करना है डाबटीस वालों को था अब दोनों तरफ से करेंगे दोरों तरफ चुठाइए और फिर कपाल भाती कीजिए नोक आसन में जीवन नया पार हो जाएगे ओम कहने से तर जाएगा तेरा जीवन समर जाएगा चलो बजन सनाते हैं ओम कहने से तर जाएगा ओम जपने से तर जाएगा ओम कहने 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 से तर जाएगा ओम जपने से तर जाएगा तेरा जीवन तेरा जीवन समर जाएगा तेरा जीवन समर जाएगा तेरा जीवन समर जाएगा और लाश्ट पादां गुष्ठ नासास परसासन जो दोनों से कर सके दोनों से ने तो एक-एक से ऐसे पकड़के हैं यह तो बहुत इजी है इसमें तो हम अंगुठा क्या है और जो दोनों से कर सके तो क्या बात है बड़ी मुश्किल से नरतन मिला बड़ी मुश्किल से नरतन मिला पारभव से उतर जाएगा आरे ओम कहने से तर जाएगा अब कमर के लिए बाकी है चलो सूरज का तुराटक कल भी कराए था निए सूरज की तरफ देखके थोड़ी देर कपाल भाती कर लो ये तो सब के लिए ही जरूर ये कपाल भाती है नो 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 और एक – दो – तील मिनड़ तर ऐसे देख करके बिना पल के जब के त्रक्ट के लगाके देखनाना A «पनी जोली तो फैला जरा» अपनी जोली तो अपनी जोली तो फैला जरा अपनी जोली तो फैला जरा, देने वाला है भर जाएगा, तेरा जीवन सबर जाएगा, ओम कहने से पलक तो नहीं जपकी ना किसी ने, और जपक गी हो तो फिर एक बार जपक के फिर दुबारा करो, ऐसे दो मिनट से सुरू करके, पांच मिनट जो सुरी का त्राटक कर लेते हैं, उनका मनोबल बढ़ जाता है, उनका डिप्रेशन दूरू जाता है, stress, anxiety दूरू जाता है, खाने पिने पर कंट्रोल आ जाता है, लेप्टिन का लेवल कंट्रोल आने से, ये शूगर और मोटा पा दोनों पर कंट्रोल आता है, ये साइंस है, प्राटक, ये शरीर पर इंद् चलो अब उल्टे लेट के चार आशन मकराशन बुजंगाशन सर्भासन धनुराशन आराम आराम से कर लेना एक एक पहर को मोड़ा सीधा किया कमर के लिए बहुत जबरदस्त है अब देखो अब मैं कुछ बड़ी बात बता रहा हूँ चार चीज़ें हम यहाँ पर करवाते हैं योग, अईरवेद, प्राकृतिक चिकित्सा और प्राकृतिक जीवन पद्धती प्राकृतिक जीवन से लिए योगा, अईरवेद, नेच्रोपेथि, अनेच्रल, स्प्रिच्वल, नोन वाइलेंस बेज्ड, सेंटिफिक, सात्विक जीवन पद्धती यह जीवन के चार आधार है योग, बोलो, अईरवेद, प्राकृतिक चिकित्सा, प्राकृतिक जीवन पद्धती इनको अडूप्ट कर लेना, तो सोच साल तक, हैल्थ के बारे में सोच रहे नहीं, मैंने का रहने हैं, सब कुस तुमारे भीतर है, सारा ज्यान, विज्यान, सारी सम्रिद्ध, सारा इशर, सुक, शान्त, आनन्द, सारा प्रमान्ड, स्पिंड, यह योग का मुल सिद्धत, और जो खुद से सुखी है, खुद में सुखी है, वो सब के साथ सुखी रहता है, वो सब को सुख, खुशियां बांटता है, और जो खुद से दुखी है, खुद में दुखी रहता है, उनों को भी दुखी बांटता है, जो है वो ही तो बांटेगा, खैर, अब इसमें हम कुछ-कुछ चीजें ऐसे करते हैं कि सब को कराते हैं प्रानाया मासना दी एनी मा दी उपवास दी उपवास और उपवासना इसके उपर भी फिर आपको विस्तार से बता देंगे डॉक्टर नीरज जी और हमारे प्राकरतिक से कि सब आपको बताते ही रहते हैं थोड़ा सा बेंड होती हैं इसमें कोनिया न ऐसे उठाते हैं और रोख करके रखते हैं सबस अंदर भर की पीछे जुकते हैं तो सबस अंदर आगे जुकते हैं ऐसे देखो तो क्या डेली लाइफ में क्या ऐसे पांसा चीजें कर लें जिसे कि जिन्दगी में वात पितकफ का कभी प्रकोप ना हो बीपी सोगर था राइड हाट के प्रॉब्लम जिनको इनको बोले जाता है लाइफस्टाइल डीजीज क्या बोलते हैं बोलो यह बुजंग यह कोरोना यह टीबी यह वाइरल यह कॉम्निकेबल डीजीज है देंगो चिकन गुनिया और यह मोटापा यह शुगर यह बीपी यह हाट प्रॉब्लम यह लिवर किड्नी की प्रॉब्लम से क्या है नोन केमिकबल डीजीज ऐसी मेडिकल ट्रपनालाजी है संक्रमन से होने वाले और बिना संक्रमन के होने वाले लोग उनके उपर पूरी दुनिया में बहुत चिंतन चल रहा है थोड़ी दिर रुका करो इसी से तब ही तो स्ट्रेक्चररर बैलेंस होगा मेरे दर ठीक होगा तो अर रुकने का भ्यास क्या करो 10-20 सेकेंड ऐसे अभी धेरी वाला का एकरम चल रहा है तो क्या करें एक तो आउला एले वेरा जूसम पिलाते हैं सबको सो साल तक बाल आख चमड़ी हड़ीया मासपीसया मजबूत रखने के लिए फिल आजकर हमने एक दवाई बना रखी है स्प्रीलीना क्या नाम है वो स्प्रीलीना सिवाल से बनाई है तो पह आजकर है है अब उस काई के अंदर मोरिंगा यह जो पहले खाते थे आज़कल तो गुजरात में में उसके फल की सबजी सहजना सहजना का एश्ट्रेक निकालते हैं सहजना का फूल साइजना की पती उसमें नैच्छर स्टेराइड होता है इसमें लहसों में इसमें हल्दी में गुगल में शिलाजीत में यह बड़ी जबरती चीज़ बार की दर दर की चीज़ें कोई खाने की जुरू तो फिर से करो तो मोरिंगा के साथ असोगंदा के साथ स्प्रिलिना गिलोई गिलोई तो हड्डियों से लेकर के देखो हड्डियों के लिए मासपेसियों के लिए मोटापा के लिए डाइबिटीज के लिए इमिनिटी के लिए कोरोना के लिए इमिनिटी को उस बढ़ाने से लेकर के सब रो गोली चंदर प्रभा की और ब्रेन और नर्वस सिस्टम भी बाद में कम जोर हो जाते हैं मेमरी कम हो जाते हैं आजकर बहुत हो रहा है ब्रेन डिमेंसिया अलजाइमर उपर रुको थोड़ी देर आराम से ऐसे तो यह आप दुनिया बर के चाए कोफी ब्रेड पकोड़े पता दोस्तों जिनार जवान रहके जिना है यह लटर पटरो करके नहीं बुजंगासन फिर तीसरा देखो तीसरा दोनों पर उन फासला पहले में पैर पास में थे अब पैरों में फासला दोना ठोड़ी जमीन पर दोना अचाती के बगल में ऐसे कोनिया पार सो भागों से सटी अब दाएं कंधे से पीसे बाएं पैर के अड़ी को देखना है उपर से उपर से देखो कंधे के उपर से मया वह बावा जी तना थका दिया आज तो आपने थके नहीं है देखो एक खुशी भी बढ़िया कर रही है ए बेटू खुशी इदर आ इसने तो कल छोटे बच्चों को बहुत इंस्पार किया इसको मैंने कल इंडिया टीवी पर भी अपने साथ ही बठाया फिर बोले समझी ये खुशी कहां से डूंड लाए मैंने का गर्मा गरम अब कंधे से पहले दाएं से देखा था अब बाएं से देखो इधर से देखो कंधे के उपर से अपोजित साइर के पैरिकेडी को देखने ऐसे छोटे-छोटे बच्चे योग करने में बड़ा इंट्रेस्ट लेते हैं वो बटरफ्लाई भी करते हैं सीर्षासन करते हैं सुरु नमसकार करते है आराम-ाराम से कल आपको सब कर रहा है था योगिक जोगन्क शुरु नमसकार दंडबैठक करवा दूं ठीक है एक दंडबैठक वाला भी गृूप बनाएंगे और दोडने वाला भी 5 किलोमेटर की दोड ठीक है चलो पीछे से एक-एक पैर और मैं भी साथ में दोड़ूंगा हाँ तभी तो बात बनेगी एक एक पर को पीछे से उठाओ सलभासन लोग न आर्टिफिशल तोर तरीके अपनाए लिए घर में ला रहा है पांच अलाग की ट्रेड मील और जंग लग रही है धोल फाक रही है धोल जाक रही है क्या आर्टिफिशल एक्सिसाइज नहीं करता सब आत्म निर्भर भारत है यह क्या है बोलो आत्म निर्भर ऐसे एक एक पर को उठाया कमर में दर्द है तो दोनों को नहीं उठाना फिर देखो ऐसे उठाला धनुरा अबी मोदी जी के जनम दिन पर महरी बात हो रही थी उनसे ब लोगों को पहल करने पड़ेगी लोग यू सोस्ते सारा काम मोदी करते हैं यह पतंजली योग पीठ मोदी जीन बनाया यह योगराम मोदी जीन बनाया यह पतंजली ब्रैंड मोदी जीन बनाया स्वामी राम देव मोदी न बनाया अला भाई देश के प्रधान मंत्री का काम अच्छी पोलीशी बनाना, अच्छी नियत, अच्छी नीतिया, अच्छा नित्रत देगाना, लूट खसूट नहीं करना, बाकी काम तो अपना खुद करना पड़ेगा भई, अपना घर परिवार बीवी बचे खुद समालने पड़ेंगे, चलो सीधे लेट जाओ, अपने काम अच्छे से करो, मोधी जी ने दुकावे देखो, आत्मने भर भारत बनेगा अपने संकल्प से, लोकल के लिए वोकल बनो, लोकल को गलोबल बनाओ, पहले मरकट आसन करो चलो, दोनों हतकंदों के बराबर, और एक तरफ पैर, दूसरी तरफ गर्दन, अब इसके लिए, ऐ एक तरफ, दूसरी तरफ से आराम, आराम से, अब मोधी जी ने किसानों के लिए भी ओपन मंडी कर दी, कोई जो उसके जो फसलों के भाव, जो दिये जाते थे सरकार से, एमेसपी, वो कही छेड़ चाड़ नहीं की, बखेडा कर रखा पूरे देश में, क्यों, दलालों की बहुत बड़ी, पूरी की पूरी, एक श्रिंख खला है, बहुत बड़ा गैंग है, क्या, कैसी देश चले, इतना बड़ा देश है, इसमें, और इतनी बड़ी ब्रहंतिय अफवाएं, रूमर, मरकटासन, घुटने पंजे पास में, फिर घुटने पंजो में फासला, खैर चलो, आपको बात बता रहा था, लोकल के लिए, वोकल, लोकल को बनाना, गलोबल और आत्म निर्भर भारत ऐसा बनाना, कि हम सभी क्षेत्रों में, एग्रिकल्चर में, इ एजुकेशन में, सब में आत्म निर्भर भन जाएं, और एक सेक्टर की तो कोई बात ही नहीं करता, रिलीजियस और स्प्रिच्वल सेक्टर में भी अपना धर्म, अपनी संस्कृति इतनी महान है, हर बात में विदेशियों की तरफ क्यों देखते हो, हमें आयात ही तो धर् मिलेंगे तो कोहरी मिलेंगे, वो भजन आज नहीं गएंगे, यह तो इसे बता रहें, पैर सीधे, मरकटासन का तीसरा अभ्यास, दोनों पैर सीधे, दाया पैर उठाया, बाइं तरफ लेके गए ऐसे, गुटना सीधा, और हाथ के पास लेके चले गए पैर को ऐसे, कितना अच्छा है, सब बच्चों से लेके कि बुजरुगों तक सब कर सकते हैं, थोड़ी देर रोक के रखो, तभी तो सेटिंग होगी बराबर, खुद अफसेट है, बाबजी बाबजी फेमिली अफसेट है, बिजिनिस अफसेट है, माइंड अफसेट है, रभई, योग से सेट हो जाएगा सब कुछ, बाबजी आपने भी बड़ा सपोर्ट किया था, मोदी जी को अच्छे दिन आएंगे, ब्रश्टाचार मिटाएंगे, काला धन लाएंगे, भारत को जगत गुरु विश्व गुरु बनाएंगे, बाबजी बताओ ना काला धन कब आएगा, 30 रुपे का पैट्रोल कम मिलेगा, बहुत पूछते मेरे से, जब भी मैं कोई पोस्ट जलता हूँ न, फेस्बुक पर, ट्वीटर पर, तो सबसे पहले यही पूछते, अच्छी दिन कब आएंगे, मैंने का योग कर ले, तेरे अच्छी दिन आ जाएंगे, बाबडे, पहले अपने को तो सुधार ले, तो बोल बाबा जी आपने तो कहा था, सारी दुनिया का ठेका ले रखा, ठेका तो अभी भी ले रखा है, लेकिन मैं काले मन को तो पहले ठीक कर रहा हूँ, और काले धनवाला जिमे दरी दे रखी है, जिनके उपर वो लगे वें अपने काम में, करो, मरकटासन का तीसरा अभ्यास, दोनों पहर सीधी, घुटना सीधा, एक दम स्ट्रीट वे, तो बढ़िया होता है अभ्यास, ऐसे है, फास क्लास, देखो ये हो गया मरकटासन, चलो, अब अर्धपवन मुक्तासन, एक एक पहर से भी, आराम आराम से बता रहे हैं, आराम आरा पहर से 10-20 से सुरू करके आधा-दा मिनट, एक-एक पहर से, फिर दोनों पहर से, सिर नहीं उठाना, कमर के लिए अभ्यास चले हैं, दाश्ट आज का, फिर जवानों के लिए तो दंड, बैठा, कसरत, सुर्य नमस्कार, ये सब है ही कारिकरम, लेकिन आज तो सुरू से करा ते करा ते ये इतना ही हो पाया, फिर कल फेर कराएंगे कुण सा में पिछा छोड़ने वाड़ा उंधारा, हाँ, ऐसे ये पूरा गर लिया, कोटने लगे चाती से, चरो रिलाक्स, अब एक-एक पहर को उठाएंगे, अर्धपाउन मुक्तासन, एक अपाद उतानासन, स्व तेरापीटिक योग, क्या बोलते हैं इसको, जोर से बोलो, तेरापीटिक योग, लंबे-लंबे शासों के साथ, ये स्वामी रामदेव ने ये सब कारिकरम कैसे कर पाए, मैंने करीब कराया, दस करोड़ लोगों को योग, कितने लोगों को, और मेरे शिश्यों ने पूरे हम देश में पतंजलि योग समीती, महिला पतंजलि योग स ममिती, भारत सौहिमान युवा, भारत पतंजलि किसान, सेवा समीते, हमरो सवमान, और अब तो सोचल मीडिया की भी प्रवारी बना दे, क्योंकि अब सोचल लिश्टेंसिंग में साइन्स और टेक्न tenía मदद ले र जिसका जितना होगा प्रचार, उसका होगा उतना विस्तार, تو मैंने जिन्कों शिखाया उन्होंने, आगी सिखाया ये करिक रण में तीन दश्कों से कर रहा हूं, कितने दश्कों से तीन दश्कों से, बहुत से लोग तो धर्ती पर पैदाई निवे थे उस समय मैंने शुरू कर दिया था जो आज कल के युवा है जो अभी ग्रेजिएशन पोस्ट ग्रेजिएशन कर रहे हैं अभी नए ने डॉक्टर बने इंजिनियर बने उनके माता पिता उनको गोदी में लेके आते थे आई पाद उतान आसन फिर कंधर आसन सितुबंद आसन पैर मोड़ो बीच से उठा दो यह है लंबे श्वास और इदी बाहर चोड़ करके पेट को खीचने तो बहुत अच्छी बात ऐसे पूरी स्पैनल खोड़ अच्छी हो जाते आराम आराम से इनको करते हैं फिर कट उतान आ पूरा मेरोधंड का पैकेज हो गया बारवाभ्यास चाल रहा भी है पूरी कमर उठ जाती है उपर कुले जमीन पर सिर जमीन पर पूरी रीट के अड़ियो पर तान देते हैं फिर नीचे दबा देते हैं फीजियो थेरापिस्ट भी आजकल यही करा रहे है अब थोड़ी द all in one है. शासंग के साथ मन को ठिकाओ, अंतर मख्यो होँजाओ, रिलैक्स होँजाते हैं. ये योग की जो प्रयोग में कर आधा हूँ, आपको थेरापिटिक योग कर राता हूँ, कि इस योग में ये योग, इष रोग में ये योग कर लो, मोटापा के लिए मधुमेह के लिए मेरू धंड के लिए फेरू अलग लग इनकेरिबल डिजीज इनकी दुनिया में कोई दवाई नहीं वेक है तो योग करके इनको मिटा सकते हो तो मैंने मिटाया है किताबों में तो कहीं लिखाई नहीं है सहज हो जाएगे और सबसे पहले मेरा विरोध योगियों नहीं किया तो मनों को कोई नहीं किताब भी लिखी जाएगी बल इसके तो कोई इविडेंस नहीं है मन का इविडेंस में मिल जाएगा करल भगाई जिनको आखों में द्रिष्टी नहीं थी उनको द्रिष्टी आ गई चस्मी हट गए कैट्रे गुल को मादूर हो गया द्रिष्टी आई डोब ड़ाया आमल की रसाइन सब्ताम नितलो मुक्ता शुक्ती खिलाया अनुलोम मिलोम कराया जो कर सकते थे उन बच्चों से सीरशासन सर्वांगासन भी कराया आंख आ गई अंधों को कान मिल गई बहरों को जबान मिल गई गोंगों को जिनको हाट अटेक हो रहा था हो चुका था 90% ब्लोकेज थे 99 और कुसके तो 100% भी इसलिए मैं अभी क्योंकि यहाँ ज़्यादा रेग्रेसिवली योग कराते हैं तो इसलिए हमने 90% तक मैंने बोला है कि आपको हाट में ब्लोकेज हैं तो आप आजाएगे बताएगे योगा ग्राम में आई है यहाँ पर आप मैं यहाँ पर हूँ एक से तीन में में आपका हाट डिजिज डिवर्स या तो कॉलेटर आर्टरी तयार होंगी या मेन आर्टरी ओपन हो जाएगी नौ पेस मेकार नौ बाइपास नौ एंजोप्लास्टी रिलाक्स यह समासन भी रिवलाब करता है यह उशदी है लेधरोग के लिए उच्छर अप्तिचाफ के लिए स्ट्रेस अंजाटी डिप्रेशन इंसम्निया के लिए श्रासम पर मन को टिका लेते पोरे शरील को शित्र छोड़ देते है हार्ट डिजीज एसलेमेस ऑटोमेंट डिजीज ख्रोणिक लिए लिवर की प्रोब्लम और्थ ट्रोणिक स्कीन प्रोब्लम्स लिकोर्डर माश्रोडर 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 माश्रो किडनी में क्रेटिन ने लेवल चार-पांस तक बढ़ावा होता है तो हम रिवर्स कर देते हैं एक्सेप्शन की तोर पर हमने आठ से लेकि बारत तक भी कम किया है मन को ठिका देते हैं पूरी शरीर को एकदम ढ़ीला चोड़ देते हैं संकर्व से शरीर को शववत स्यंको शिववत अनुभव करना शिवो हम शिवो हम श्युआ श्रीर इंद्रियों से परे आत्म लगर। जो आत्मा है वो सच्चिदारंद सरूप है, पोण है, कोई अपोण था हमारे भीतर नहीं है, किसी भी प्रकार का धूरापन नहीं है, I am complete in my heart. दोनों हाथों को पर उठा लेते हैं, आपस मगड़ते हैं, दोनों हाथों के जर्म पर मसी जिंके उज़ा कोश्मा कर जना आखो पर करते हैं, को लेते हैं, बाइं करवट लेके बैठ जाते हैं, देखो. झाल